Hello and welcome to current affairs TV. यह वीडियो सामान्य ज्ञान के क्वेश्चंस और आंसर्स का पार्ट 10 है। अंतिम प्रश्न आपके लिए है, उसका उत्तर कमेंट जरूर करें। Let's start. प्रश्न नंबर 226, विटामिन की खोज किसने की थी? इसका उत्तर है कैसिमिर फंक ने। एक्सप्लेनेशन, विटामिन की खोज 1912 में हॉपकिंस के द्वारा की गई थी, लेकिन विटामिन का नामकरण कैसिमिर फंक द्वारा किया गया, इसलिए कैसिमिर फंक को भी विटामिन का खोजकर्ता माना जाता है। प्रश्न नंबर 227, वर्ष 2022 के राष्ट्रमंडल खेल कहाँ होंगे? इसका उत्तर है बर्मिंघम, इंग्लैंड में। एक्सप्लेनेशन, 2022 में राष्ट्रमंडल खेल बर्मिंघम, इंग्लैंड में आयोजित किया जाएगा। सीजीएफ की 21 से 23 फरवरी 2020 को लंदन में हुई बैठक के निर्णय के अनुसार वर्ष 2022 में राष्ट्रमंडल तीरंदाजी और निशानेबाजी चैंपियनशिप का आयोजन भारत के चंडीगढ़ शहर में किया जाएगा। प्रश्न नंबर 228, कांसा किसकी मिश्र धातु होती है? इसका उत्तर है कॉपर तथा टिन की। एक्सप्लेनेशन, कांसा या कांस्य किसी तांबे या ताम्र मिश्रित धातु मिश्रण को कहा जाता है, प्रायः टिन के संग, परंतु कई बार फास्फोरस, मैंगनीज, जस्ता, एल्यूमिनियम या सिलिकॉन आदि के संग भी होते हैं। इसे अंग्रेजी में ब्रॉन्ज कहते हैं। प्रश्न नंबर 229, गाड़ियों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? इसका उत्तर है उत्तल दर्पण का। एक्सप्लेनेशन, वह दर्पण जिसका परावर्तक सतह बाहर की ओर उभरा रहता है उसे उत्तल दर्पण कहते हैं। उत्तल दर्पण प्रकाश को बाहर की ओर प्रतिबिंबित करती है। उत्तल दर्पण का उपयोग घर के दरवाजे में पीछे से आ रहे वाहनों को देखने के लिए गाड़ियों में उत्तल दर्पण का ही उपयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर 230, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? इसका उत्तर है प्रधानमंत्री। एक्सप्लेनेशन, भारत का योजना आयोग भारत सरकार की एक संस्था थी। 15 मार्च 1950 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा पारित प्रस्ताव के द्वारा योजना की स्थापना की गई थी। योजना आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। 13 अगस्त 2014 को योजना आयोग खत्म कर दिया गया और इसके जगह पर नीति आयोग का गठन हुआ। नीति आयोग भारत सरकार की एक थिंक टैंक है। प्रश्न नंबर 231, किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जमता? इसका उत्तर है विटामिन के की कमी से। एक्सप्लेनेशन, विटामिन के वसा में घुलनशील विटामिन है तथा रक्त का थक्का जमाने के लिए अत्यावश्यक होता है। रक्त का थक्का बनना मनुष्य के शरीर की एक विशिष्ट क्रिया है। यदि रक्त का थक्का न बने तो चोट लगने पर अत्यधिक रक्त स्राव के कारण व्यक्ति की मृत्यु भी संभव है।
तथा कभी-कभी रक्त का थक्का बनना जानलेवा भी हो जाता है, जैसे मस्तिष्क में ब्लड क्लॉटिंग कई बार व्यक्ति को लकवाग्रस्त भी बना देती है। प्रश्न नंबर 232, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? इसका उत्तर है एस्कॉर्बिक अम्ल। प्रश्न नंबर 233, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? इसका उत्तर है sodium chloride. Explanation, sodium chloride sodium का एक अकार्बनिक यौगिक है जिसे नमक या साधारण नमक कहते हैं। यह एक आयनिक यौगिक है। समुद्र के जल का खारापन मुख्यतः उसमें उपस्थित सोडियम क्लोराइड के कारण होता है। प्रश्न नंबर 234, होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? इसका उत्तर है टेनिस से। एक्सप्लेनेशन, होपमैन कप एक अंतर्राष्ट्रीय 8 team indoor hard court tennis tournament था। इस चैंपियनशिप को हैरी होपमैन के सम्मान में नामित किया गया था, जो एक ऑस्ट्रेलियाई टेनिस खिलाड़ी और कोच थे। प्रश्न नंबर 235, धोवन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? इसका उत्तर है sodium carbonate. Explanation, sodium carbonate एक अकार्बनिक यौगिक है। इसे धोवन सोडा या धोने का सोडा भी कहते हैं। यह एक सामान्य लवण है जिसका जलीय घोल क्षारीय होता है, इसलिए इसका उपयोग कपड़े धोने के लिए किया जाता है। धोवन सोडा को जब गर्म किया जाता है तो यह बेकिंग सोडा में बदल जाता है। प्रश्न नंबर 236, अशोक चक्र में कितनी तीलियां होती है? इसका उत्तर है 24 तीलियां। एक्सप्लेनेशन, सम्राट अशोक के बहुत से शिलालेखों पर प्रायः एक चक्र बना हुआ है। इसे अशोक चक्र कहते हैं। अशोक चक्र में 24 तीलियां हैं। प्रश्न नंबर 237, मानव शरीर में कितनी पेशियां हैं? इसका उत्तर है 639 पेशियां। एक्सप्लेनेशन, मसल प्राणियों का आकुंचित होने वाला ऊतक है। मनुष्य के शरीर में 40% भाग पेशियों का होता है। मानव शरीर शरीर में 639 मांसपेशियां पाई जाती हैं। इनमें से 400 पेशियां रेखित होती है। शरीर में सर्वाधिक 180 पेशियां पीठ में पाई जाती है। प्रश्न नंबर 238, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? इसका उत्तर है स्टेप्स। एक्सप्लेनेशन, स्टेप्स मध्य कान में एक छोटी सी रकाब के आकार की हड्डी होती है जो अंदर के कान से वाइब्रेशंस को ट्रांसमिट करती है। प्रश्न नंबर 239, मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है?
इसका उत्तर है रेटिना में। एक्सप्लेनेशन कशेरुकी या हड्डी वाले जीवों में रेटिना आंख के अंदर एक प्रकाश संवेदी ऊतक परत को कहते हैं। आंख की प्रणाली एक लेंस की सहायता से इस पटल पर सामने का दृश्य प्रकाश रूप में उतारती है और ये पटल लगभग एक फिल्म कैमरा की भांति उसे रासायनिक एवं विद्युत अभिक्रियाओं की एक श्रेणी के द्वारा तंत्रिकाओं को भेज देता है। प्रश्न नंबर 240, डीएनए की द्विगुणित कुंडली का पता किसने लगाया? इसका उत्तर है वाटसन और क्रिक ने। एक्सप्लेनेशन जेम्स डी वाटसन एक अमेरिकन जीवाणु वैज्ञानिक हैं। वे डीएनए की बनावट पता करने के लिए जाने जाते हैं। इस कार्य के लिए उन्हें फ्रांसिस क्रिक और मॉरिस विल्किंस को उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार मिला। प्रश्न नंबर 241, मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है? इसका उत्तर है एपिकल्चर। एक्सप्लेनेशन एपिकल्चर मधुमक्खी पालन से संबंधित है। पृथ्वी पर लगभग बीस हजार से अधिक प्रकार की मधुमक्खियां हैं, जिनमें से केवल चार प्रकार की ही शहद बना पाती है। आमतौर पर मधुमक्खी के छत्ते में एक रानी मक्खी, कई हजार श्रमिक मक्खी और कुछ नर मधुमक्खी होते हैं। प्रश्न नंबर 242, वह एकमात्र ग्रह कौन सा है जो अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम दिशा में घूमता है? इसका उत्तर है शुक्र ग्रह। एक्सप्लेनेशन शुक्र सूर्य से दूसरा ग्रह है और प्रत्येक 224.7 पृथ्वी दिनों में सूर्य की परिक्रमा करता है। ग्रह का नामकरण प्रेम और सौंदर्य की रोमन देवी पर हुआ है। प्रश्न नंबर 243, वर्ष 2018 का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित हुआ? इसका उत्तर है रूस में। एक्सप्लेनेशन 2018 फीफा विश्व कप का आयोजन 14 जून 2018 से 15 जुलाई 2018 के बीच रूस में हुआ। प्रतिस्पर्धा का फाइनल मॉस्को के लुझनिकी स्टेडियम में खेला गया, जिसमें फ्रांस ने चार दो से क्रोएशिया को हराकर दूसरी बार विश्व कप अपने नाम किया। प्रश्न नंबर 244, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? इसका उत्तर है लोकसभा अध्यक्ष। एक्सप्लेनेशन लोकसभा अध्यक्ष भारतीय संसद के निम्न सदन लोकसभा का सभापति एवं अधिष्ठाता होता है। वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष श्री ओम बिरला है, जो कि अपनी पूर्वाधिकारी सुमित्रा महाजन के बाद इस पद पर आसीन हैं। यह सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष है। प्रश्न नंबर 245, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा प्राप्त था? इसका उत्तर है अनुच्छेद 370 के अंतर्गत। एक्सप्लेनेशन भारतीय संविधान का अनुच्छेद 370 एक ऐसा अनुच्छेद था जो जम्मू और कश्मीर को स्वायत्तता प्रदान करता था।
भारत सरकार ने 5 अगस्त 2019 को राज्यसभा में एक ऐतिहासिक जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 पेश किया, जिसमें जम्मू कश्मीर राज्य से संविधान का अनुच्छेद 370 हटाने और राज्य का विभाजन जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख के दो केंद्र शासित क्षेत्रों के रूप में करने का प्रस्ताव किया गया। प्रश्न नंबर 246, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? इसका उत्तर है एशिया महाद्वीप। एक्सप्लेनेशन, एशिया या जम्बूद्वीप आकार और जनसंख्या दोनों ही दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है, जो उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। पश्चिम में इसकी सीमाएं यूरोप से मिलती हैं। एशिया और यूरोप को मिलाकर कभी-कभी यूरेशिया भी कहा जाता है। प्रश्न नंबर दो सौ सैंतालीस, भारत में भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा है? इसका उत्तर है आंध्र प्रदेश। एक्सप्लेनेशन, आंध्र प्रदेश भारत के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित राज्य है। क्षेत्र के अनुसार यह भारत का चौथा सबसे बड़ा और जनसंख्या की दृष्टि से आठवां सबसे बड़ा राज्य है। इसकी राजधानी और सबसे बड़ा शहर अमरावती है। हैदराबाद केवल 10 साल के लिए राजधानी रहेगी, तब तक अमरावती शहर को राजधानी का रूप दे दिया जाएगा। इस राज्य में दो प्रमुख नदियां गोदावरी और कृष्णा बहती हैं। प्रश्न नंबर 248, सेल्यूकस का राजदूत जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया कौन था? इसका उत्तर है मेगस्थनीज। एक्सप्लेनेशन, मेगस्थनीज यूनान का एक राजदूत था जो चंद्रगुप्त के दरबार में आया था। यूनानी सामंत सेल्यूकस भारत में फिर राज्य विस्तार की इच्छा से 305 ईसा पूर्व भारत पर आक्रमण किया था, किंतु उसे संधि करने पर विवश होना पड़ा था। संधि के अनुसार मेगस्थनीज नाम का राजदूत चंद्रगुप्त के दरबार में आया था। वह कई वर्षों तक चंद्रगुप्त के दरबार में रहा। उसने जो कुछ भारत में देखा उसका वर्णन उसने इंडिका नामक पुस्तक में किया है। प्रश्न नंबर दो सौ उनचास, सौरमंडल की आयु कितनी है? इसका उत्तर है चार डॉट छह अरब वर्ष। एक्सप्लेनेशन, सौर मंडल में सूर्य और वह खगोलीय पिंड सम्मिलित हैं जो इस मंडल में एक दूसरे से गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा बंधे हैं। हमारे सूरज और उसके ग्रहीय मंडल को मिलाकर हमारा सौर मंडल बनता है। प्रश्न नंबर 250, आपके लिए इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दे। दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता? Option A vitamin A, option B vitamin C, option C vitamin B बारह, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
Thank you. Have a nice day.